हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारी वीडियो पर। तो आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि जब सर्दी का मंथ स्टार्ट हो जाती है और इस मंथ में क्या होता है कि हमारा अक्सर गुड़हल का पौधा जो होता है वो फ्लावर देना बंद कर देती है। तो इसमें क्या वजह रह जाती है, क्या कारण रह जाती है, इसकी वजह से एक भी फ्लावर नहीं खिलते हैं। जैसे कि हम आपको दिखा रहे हैं, ये हमारा गुड़हल का पौधा है और ये देखिए किस तरह से मरे हुए हैं और इसमें ना तो एक भी कलियाँ हैं और ना ही एक भी पत्ती है। ये बिल्कुल बिना पत्ता का पौधा इस तरह से तैयार हो गए हैं। यहाँ देखिए एक भी एक भी कलियाँ नहीं खिली हुई है दोस्तों। यहाँ पर देखिए कि इनकी इसमें क्या ऐसा ट्रिक अपनाए जिसके कारण से ये प्लांट्स हमारा जो है वो अच्छी तरह से फूल या पत्ते इसमें निकल पाए या इनमें कलियाँ बन पाए। ये बिल्कुल झाड़ियाँ की तरह हो चुकी है। इसमें वाइट मिली पग भी लगी हुई थी, लेकिन इससे एक भी पत्ती अच्छी तरह से सुरक्षित बिल्कुल भी नहीं है। और हम आपको दिखाते हैं मिली पग। मिली पग देखिए दोस्तों, यहाँ पर किस तरह से अटैक आई हुई है। ये बिल्कुल यहाँ पर घना घोर रूप से बना ली है घर और एक भी पत्ते को बढ़ने नहीं दे रही है। तो आपको कौन सा ट्रिक अपनाना होगा जिससे ये प्लांट्स हमारा हेल्दी और स्वच्छ सुंदर हो सके, क्योंकि ये भी हमारा उड़हुल का प्लांट्स है और इसमें भी हमारा मिलीपग का अटैक आई हुई है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि इसमें किस तरह से मिलीपग का अटैक आई हुई है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं दोस्तों कि इस तरह से अगर मिलीपग पौधे में अटैक आई है, जैसे कि इस तरह से देखिए हमारा यहाँ उड़हुल का प्लांट्स है, इसमें मिलीपग का प्लांट है लगी हुई है, तो इसको हम कट कर कर हटा लेते हैं ताकि ये दूसरे प्लांट्स को ये खराब ना कर सके या बढ़ने में उसको दिक्कत ना कर सके। क्योंकि इसको अगर हम कट कर देते हैं दोस्तों तो ये प्लांट्स बहुत ही सुंदर और हेल्दी फिर हो जाएगी। क्योंकि अगर मरते हुए प्लांट्स को हमें बचाना है तो आपको कुछ ऐसा ट्रिक को अपनाना ही होगा, तभी ये प्लांट्स को आप बचा पाओगे। उसी तरह से हम अपने प्लांट्स को कटिंग कर देते हैं और कटिंग करने के बाद इस तरह से हम सारे प्लांट्स को कट कर कर थोड़ा छोटा कर देते हैं। छोटा करने के साथ साथ हम प्लांट्स को अच्छी तरह से इसको हम फिर इसमें क्या-क्या चीज़ डालेंगे वो मैं आपको अपनी वीडियो पर बताऊंगी। दोस्तों इस तरह से हम आपको दिखाते हैं कि मैंने किस तरह से इनकी कटिंग कर दी हूँ और ये कटिंग अब फिर इसको क्या करूँ कि इस तरह से देखिए हम मैंने यहाँ पर किस तरह से इनकी मिली पग को दूर कर रही हूँ, क्योंकि अगर ये मिली पग लगी हुई रहेगी तो ये प्लांट्स को बढ़ने नहीं देगी और ना ही ये फूल खिलेगी और ना ही इसमें एक भी कलियां लगेगी। दोस्तों यहाँ देखिए ये हमारा बिल्कुल मिली पग का कट है और इस तरह से देखिए हमारा मिली पग किस तरह से इसमें लगी हुई है और इसको हम दूर कर रहे हैं, क्योंकि अगर हम दूर नहीं करेंगे, अगर हम इस तरह से मिली पग को दूर नहीं करेंगे दोस्तों तो ये हमारा प्लांट्स को नुकसान करेगी। तो चलिए सबसे पहले अब हम इसको फेंक देते हैं। अब आपको करना क्या होगा, सबसे पहले इस मिट्टी को भी आपको गुड़ाई करना होगा। इस तरह से आप गुड़ाई करें जैसे कि हम आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों अक्सर लोग बोलते हैं कि ठंड के मौसम में हमारा फ्लावरिंग बंद हो जाती है और इस तरह से हमारा बिल्कुल भी फूल नहीं खिलती। लेकिन देखिए यहाँ पर हमारा इस फ्ला इस गुल्हड़ का पौधा जो है वो बहुत ही सुंदर और अच्छी तरह से हरे। तो दोस्तों हम आपको दिखाते हैं कि इस तरह से देखिए हमारा कुछ फ्लावरिंग का प्लांट्स है जो यहाँ पर मैंने लगा कर रखी हूँ, वो कितनी अच्छी तरह से यहाँ पर लगी हुई है जो आप देख। उसके बाद दोस्तों हम आपको दिखाते हैं यहाँ उड़हुल का प्लांट्स है। इस उड़हुल का प्लांट्स में आप देख रहे हैं कि ये प्लांट्स किस तरह से हमारा यहाँ पर खिली हुई है। उसके बाद दोस्तों देखिए हमारा बगिया में कितनी सुंदर सी ये हमारा गुलदाउदी का प्लांट्स है, यहाँ मिर्ची का प्लांट्स है और भी गुलदाउदी का प्लांट जो है घनाघोर रूप से यहाँ पर खिली। यहाँ देखिए हमारा ये गुलाब का प्लांट्स है और इस भी प्लांट्स में भी देखिए हमारा फ्लावरिंग कितने अधिक मात्रा में आई। तो हम सबसे पहले आपको दिखाते हैं कि इस तरह से जब हमारे पौधे मर रहे हों या सर्दी के मंथ के कारण ठंड की वजह से, तो यहाँ पर आप सबसे पहले इस मिट्टी को गुड़ाई कर ले और गुड़ाई करने के बाद इस मिट्टी को थोड़ा सा निकाल ले। दोस्तों गमले को हल्का करने के बाद आपको करना क्या होगा कि चारों तरफ से अगर इस तरह से मिट्टी हम गुड़ाई कर लिए हैं तो उसके बाद आपको हम दिखाते हैं कि ये हमारा है डीएपी। डीएपी खाद बहुत ही पौधे को फ़ायदे करती है, इसमें सारा न्यूट्रिशन मिली हुई रहती है। तो यहाँ पर देखिए मैंने इस तरह से चारों तरफ से डाल दिया है। अब आपको डालना क्या है, ये हमारा जो है प्याज का छिलका। दोस्तों इसको हम भिगो कर रखे हैं, प्याज का छिलके है, सब्जी का छिलके है। तो इस छिलकों को आपको क्या करना होगा, लोग बोलते हैं कि फूलों के पौधे पर प्याज का छिलका ना डालें क्योंकि प्याज हमारा ये होता है, लेकिन ऐसा ना कर कर दोस्तों आप डाल सकते हो। उसके बाद हम यहाँ पर देखिए इस तरह से हम यहाँ डाल दे रहे हैं ताकि ये हमारे प्लांट्स को फ़ायदा करे और ये बहुत ही फ़ायदे करती है। किसी भी सा, साग का या छिलके हो या सब्जी का हो या फल वाले हो। उसके बाद हम यहाँ पर क्या करते हैं, इस तरह से हमारा मिट्टी जो मैंने निकाली थी उस मिट्टी को यहाँ पर दबा दे रही हूँ। दोस्तों हल्की मिट्टी निकाल कर और हल्के हल्के आप दबाएँ ताकि ये प्लांट्स को फाय प्लांट्स को अच्छी तरह से ये इसमें न्यूट्रिशन प्रदान कर सके। दोस्तों जब हमारा प्लांट्स न्यूट्रिशन प्रदान करती है तो ये हमारा बहुत ही बढ़िया फ्लावर देने वाला पौधा बन जाती है। उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या हो, जैसे कि इस तरह से हम इसमें प्याज का छिलका है, आलू का छिलके हैं, सब्जियों के छिलके हैं, उसको मैंने भिगो कर रखी थी दो से चार दिन पहले। तो इसको अब आपको करना क्या है कि इसको अब इसमें पानी को आपको डाल देना होगा। इस तरह से आप डाल दें।
दोस्तों, सर्दी का मंथ अगर आपकी मिट्टी गिल्ली है तो आप हल्का ही पानी डालें। अगर आप सर्दी के मंथ में आपका मिट्टी ड्राई है, जैसे अधिक सूखी हुई है तो आप इसमें एक लीटर तक पानी डाल सकते हैं। नहीं तो दोस्तों, आपका प्लांट्स सूखना स्टार्ट हो जाएगी। जैसे कि ये प्लांट्स हमारा सूख कर इस तरह से हो गई है। तो आप इस तरह से इसमें सूखे हुए प्लांट्स में आप इस चीज़ का इस्तेमाल कर कर अपने पौधे को हेल्दी और स्वच्छ बना सकते हो। इससे आपका प्लांट्स बहुत ही खूबसूरत और सुंदर इस तरह से हरे भरे घने दिखेंगे। तो दोस्तों सर्दी का मंथ में भी हमारा उड़हुल का प्लांट्स अच्छी फूल देती है। तो इसी तरह से आप भी अपने पौधे पर किचन वेस्ट से आप अपने पौधे को अच्छी हेल्दी और स्वच्छ बना सकते हो। तो दोस्तों, हमारा जानकारी वीडियो अगर आपको पसंद आए तो आप मेरे वीडियो को कर देना लाइक और चैनल को कर देना सब्सक्राइब दोस्तों। Bye bye.